जय हिंद दोस्तों, कैसे हो आप सभी। आपका एक बार फिर से एक नई वीडियो में स्वागत है। जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल देख लिया होगा, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि Cast Certificate का format क्या होगा। तो फ्रेंड्स, काफ़ी सारे लोगों को डाउट है कि सेंटर का कौन सा होता है और स्टेट गवर्नमेंट का Cast Certificate कौन सा होता है। तो सबसे पहले तो आप ये जान लो कि cisf ने अपनी जो रिक्रूटमेंट एडवर्टाइजमेंट निकाली थी, हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल की जो एडवर्टाइजमेंट निकाली थी, उसके लास्ट में हर टाइप के format अटैच हैं कि आपका जो है इस इस format के अंदर Cast Certificate होना चाहिए, इस format में डोमिसाइल सर्टिफिकेट होना चाहिए, सब कुछ उसमें मेंशन किया हुआ है। लेकिन अगर आप उस format का प्रिंट निकाल करके अपनी तहसील में या अपने कहीं कोर्ट वगैरह में जाओगे कि मुझे Cast Certificate बनवाना है इस format में, तो आपको कोई नहीं बना के देने वाला है, क्योंकि सबके अपने रूल्स हैं, सबके अपने अपने प्रोसीजर हैं, वो आपको अपने format में ही देंगे। ठीक है, तो एससी कैटेगरी का तो कोई इशू ही नहीं है। एक बार जो आपका एससी सर्टिफिकेट बन गया वो लाइफ टाइम वैलिड रहता है, उसकी कोई एक्सपायरी डेट नहीं होती। डोमिसाइल सर्टिफिकेट भी है, उसके ऊपर भी लिखा रहता है कि ये सर्टिफिकेट कब तक वैलिड है। तो जैसे मेरे सर्टिफिकेट पे लिखा हुआ है कि ये तब तक वैलिड है जब तक मैं हरियाणा स्टेट में रहूँगा, तो मेरा लाइफ टाइम वैलिड है। हरियाणा का जो डोमिसाइल है मेरा लाइफ टाइम वैलिड है। एससी सर्टिफिकेट का भी क्लियर हो गया कि चाहे कितना भी पुराना क्यों ना हो, एससी सर्टिफिकेट का होना चाहिए, एससी सर्टिफिकेट होना चाहिए। ऑल इंडिया वैलिड होता है, जो आपके स्टेट में बनता है वही ऑल इंडिया में वैलिड होता है, एक ही बनता है। सेंटर या स्टेट का जो है ना अलग format नहीं है एससी सर्टिफिकेट के लिए, वो एक ही बनता है और हर जगह वैलिड होता है। इसके बाद मैं बात करता हूँ फ्रेंड्स obc certificate की। तो obc certificate मैंने आपको पहले भी बताया था, नॉन क्रीमी लेयर का obc certificate valid होता है। नॉन क्रीमी लेयर क्या है? जिनकी इनकम आठ लाख रुपए से सालाना कम है, सालाना इनकम आठ लाख रुपए से कम है, उसको नॉन क्रीमी लेयर में काउंट करते हैं और उसका सर्टिफिकेट बनता है। जो सेंट्रल गवर्नमेंट का सर्टिफिकेट बनता है उस पर लिखा रहता है रेजोल्यूशन ऑफ इंडिया, और जो स्टेट गवर्नमेंट का बनता है उस पर लिखा रहता है रेजोल्यूशन ऑफ हरियाणा, है ना। तो अब मैं आपको एक सैंपल के तौर पे आपको एक सर्टिफिकेट दिखाता हूँ। ये जो है ना फ्रेंड्स, ये मेरा अपना सर्टिफिकेट है, ठीक है। इसके अंदर ये जो लास्ट के जो पैराग्राफ है तीन, उसके अंदर एक लाइन लिखी हुई है जो आपके परफॉर्मा में लिखी जानी ज़रूरी है। अगर आपके सर्टिफिकेट में ये लाइन लिखी हुई है तो आपका सर्टिफिकेट परफॉर्मा में है, तीन साल तक वैलिड होता है, थ्री फाइनेंशियल ईयर तक, है ना। लेकिन वहाँ पे जो पीएचडी करवाते हैं आपका, वो आपको फोर्स कर सकते हैं, आपको कह सकते हैं कि नहीं ये एक साल पुराना नहीं चलेगा। तो आपको उनको बताना है कि as per rules three financial year तक ये वैलिड रहता है। और अगर आप ये, अब अगर आपकी मतलब हिम्मत नहीं है उनसे जीतने की, फाइट करने की, है ना, तो आप क्या कर सकते हो, अपना नया सर्टिफिकेट बनवा लो, ये जल्दी ही बन जाता है। किसी भी सीएससी सेंटर के ऊपर आप जाओ, वहाँ पे अपना रजिस्ट्रेशन करो और उसको अप्लाई कर दो, वो हफ्ते या दस दिन के अंदर अंदर बन के तैयार हो जाता है। उसके बाद आप उसको इंटरनेट से डाउनलोड कर सकते हो। तो सर्टिफिकेट में वो लाइन क्या है दोस्तों जो लिखी होनी चाहिए, मैं आप लोगों को पढ़ के बताता हूँ, आप लोगों को स्क्रीन पे भी दिख जाएगी।
This is also to certify that he does not belong to person oblique section creamy layer mentioned in column 3 of the schedule to the Government of India, Department of Personnel and Training. उसके बाद ये जो है ओ एम नंबर लिखा हुआ है, लेटर नंबर लिखा हुआ है, रिजोल्यूशन नंबर लिखा हुआ है, और लास्ट में जो आपका इसके अंदर साइन हो जाते हैं, जो आपको इशूइंग अथॉरिटी होती है, तहसीलदार हो या फिर एस डी एम हो या जो भी हो, और प्लेस लिखा रहता है, डेट लिखी रहती है। ये डेट जो है ना फ्रेंड्स, ये यही मान्य मानी जाती है कि आपकी डेट क्या है, ठीक है। तो अब उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे। आपको जो फॉर्मेट है वो आपको स्क्रीन पे दिखाया जा चुका है, आप लोगों ने स्क्रीन पे अच्छे से देख लिया है। अब अगर आप लोगों के पास अपडेटेड obc certificate नहीं है तो आप उसको अपडेट करवा लें, नया बनवा लें, ठीक है दोस्तों। सर्टिफिकेट के फॉर्मेट से रिलेटेड मुझे नहीं लगता कि आपका कोई डाउट रहा होगा, क्योंकि इतने अच्छे तरीके से एग्जाम्पल के साथ मैंने आप लोगों को बताया है। और फ्रेंड्स एक बात और बता देता हूँ, ये सर्टिफिकेट मेरा अपना है और मैं ओबीसी कैटेगरी से ही बिलोंग करता हूँ। हाँ, ये अलग बात थी कि मैंने जब cisf में सिलेक्शन लिया था तो मेरा general category all India category से मेरा सिलेक्शन हुआ था, उसमें मेरी कट ऑफ वहाँ तक पहुँची थी। तो ये सर्टिफिकेट फ्रेंड्स पास है, इसको कोई फेल नहीं कर सकता, इसको मैंने कई जगह यूज़ किया है। और जब pst हुई थी तो हमने खुद जो है इसी बेस पे चेक किया था कि इसमें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का रिजोल्यूशन है या नहीं है। तो अब आप लोग अपना सर्टिफिकेट बनवा लो और अपनी अच्छे तरीके से तैयारी शुरू कर दो। इसके बाद फ्रेंड्स आप लोगों को अब रेगुलर वीडियोस मिलती रहेंगी, क्योंकि फ्रेंड्स जब तक आपकी रिक्रूटमेंट नहीं हो जाती, मैंने आप लोगों को बताया था कि मैं आप लोगों के साथ हूँ। जब ये रिक्रूटमेंट ख़त्म हो जाएगी उसके बाद इस चैनल का कोई मीनिंग नहीं रहेगा। तो तैयारी करते रहिए, मिलते हैं फिर एक नई वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ। जय हिंद दोस्तों।